लाला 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 Hello everyone, welcome back to my channel नहीं आशिश दिवारी Valentine's Day week चल रहा है तो कुछ वीडियोस थी हमारी most viral videos थी हमारी TikTok पर मैं चाहती थी उनको फिर से recreate करूँ आशिश जी के लिए कल के दिन में post करूँ कल Valentine's Day है और मैंने कुछ videos अब में बनाने जा रही हूँ मैंने उनकी फेवरेट कलर की साड़ी पहनी है ब्लैक कलर वह videos में Instagram पर पोस्ट करूँगी अगर आपको देखनी है तो आप वहाँ देख सकते हैं ID में आपको mention कर दूँगी क्योंकि ये दिन हमने हमेशा celebrate किया है हमने friendship date तक celebrate किया है वो चूड़ियां लेकर आते थे मेरे लिए मैं चाहती थी कि ये करूँ उनके लिए क्योंकि मेरे लिए तो आज भी है पहले मेरी ID का नाम TikTok पर कुछ और था फिर lovebirds कर दिया गया तो lovebirds की कहानी में आपको बताना चाहती हूँ कैसे हम lovebirds बने TikTok पर हमारी जो most viral video थी जो हमारी पहली viral video थी साथी मेरे तेरे बिना आपने शायद देखी हो वो कैसे viral हुई क्या कहानी है उस video की अपनी अलग ही एक कहानी है तो वो कहानी मैं आपके साथ शेयर करूँगी बस कुछ थोड़ी सी बाते हैं कुछ थोड़ी सी यादे है तो हमें बताऊंगे आपको की वो video कैसे बनी थी शायद वो video viral होनी थी क्योंकि उसी से मेरी पहचान बनी उसी से लोगों ने मुझे जाना नॉर्मल वीडियो थी ऐसा सोच के हमने नहीं बनाया था मैं काफी videos बनाती थी टिक टॉक पर क्योंकि लोगडाउन लगा तो टाइम पास के लिए वीडियो बनाना मैंने स्टार्ट किया था वो टाइम पास का पहचान बन गया पता ही नहीं चला और वो जो वीडियो थी ना वो तो हमने ऐसे ही नॉर्मल आप देखो उसमें घर के कपड़े पहने हुए तो वो नॉर्मल वीडियो थी और वो जो गाना है साती मेरे तेरे बिना तो वो क्या हुआ ना कि एक दिन पहले रात में जब हम वीडियोस देख रहते तो ये गाना जैसे ही सामने आया तो ताशी उसमें डांस करने लगी तो हमने वो गाना उसको सुनाया तो ताशी पूरे स्टैप कर रही थी कि उसने देखा हुआ था वो वो इस टैप कर रही थी बिल्कुल प्रॉपर इस टैप में तो हमने सुचा कि इस पर वीडियो बनाते हैं तो इसको अच्छा लगेगा तो वो जो वीडियो ध्यान से अगर उसको देखेंगे मैं क्लिप चला दूँगी यहां पर उसमें ताशी बीच में आई भी है क्योंकि उसको वो गाने इतना पसंद है न तो वो बीच में आई भी तो उसको पसंद था इसलिए हमने यह सौंग बनाया शायद उसी के जरीए यह वाइरल होना था और एक टेक लिया दूसरा टेक भी नहीं लिया और वो वीडियो शूट करके और मैं अपने काम में लग गई तो कि उस दिन हमारे यह समोसे बगएरा बनने वाले थे तो मैं अपने काम में लग गई काम में लगने के बाद जब रात में मैंने मोबाइल उठाया तो देखा कि 35,000 लाइक मैंने का रे साड़े तीन लाइक व्यू उतनी देर में जाधा टाइम नहीं हुआ था फिर काफी डूएट उतने टाइम में बन चुके थे कई लोगों ने वीडियो भी बनाएं हमारे उपर रियेक्शन दिया आपना कि कहा जाता था कि एक संसकारी बहु के नाम से संसकारी जोडी के नाम से हमको जाना जाता था वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो टूएट बने थे कहीं से कुछ लिक नहीं रहा है अश्लीलता नहीं है वीडियो में ऐसा नहीं है कि शरीट दिखाकर ही आगे बढ़ा जाता ऐसा नहीं है अपने संसकारों के साथ म नहीं नहीं बनाया था कि वीडियो इतनी वाइरल होगी, फिर मैं अपने काम में लग गई, उसके बाद जब मैं काम से फ्री होगी, एक बज़े अपनी रूम में आई, तो मैंने मुबाइल उठाया, और देखा तो वीडियो गायब, वीडियो डिलीट हो गई थी, टिक टॉक मैं में में वीडियो फिर से पोस्ट कर दी, कि ऐसा ऐसा हुआ है, और आप लोग फिर से सपोर्ट करें, तो सपोर्ट के लिए भी काफी वीडियो बनना स्टार्ट होगी, कि हम आपके साथ हैं, फिर से वीडियो वाइरल होनी चाहिए, इसको डिलीट नहीं होना चाहिए, औ और पांच मीट के अंदर मेरी वो वीडियो भी वापिस आ गई लाइक व्यू के साथ उसके साथ वो फिर से उन्होंने वापिस दे दी जब मैंने रिपोर्ट करी दीरे-दीरे, एक दिन, दो दिन मैं, मतलब उससे मुझे इतने फॉलोवर्स मिले थे लोगोंने फॉलो करना स्टार्ट किया, डिमांड आने लगी कि हमें आपकी वीडियो देखनी है हमें आपके इसी गेटप में जैसा गेटप मेरा रहता था सिर पर पल्लू क्योंकि मैं वैसी ही रहती थी मेरी फहचानी थी पल्लू वालीThis मतलब मैं पल्ला लिये रहती थी तो लोगों ने कहा कि ऐसी वीडियो देखनी है हमने वीडियो बनाना स्टाट किया और हमारी हर एक वीडियो वाइरल जाने लगी, हर एक वीडियो, हम जो भी सौंग बनाते थे, हमें पुराने गाने पसंद थे, नाइंटीस के पसंद थे, तो हमने वही सारे सौंग बनाए, हमारी वीडियो बहुत वाइरल गई, मेरे सारी वीडियो लोगों को पसंद आती थी मैं जो most viral थी उनके clip भी मैं आपको दिखाऊंगी जो अगर duet मेरे पास हुए अभी तो मैं वो duet भी share करूँगी कि किस type की duet थे तो एक पहचान बनने लगी हमारी और जिस तरीके से, जिस इज़त से हमारा नाम लिया जाता था बहुत खुशी होती थी जानके तो ये जो वीडियो है ना ये ताशी की वज़े से बनी थी आज हमारी पहचान में share ताशी की वज़े से ही हो वो उसने रात में अगर ना वो ऐसा reaction देती ना हम इस वीडियो को बनाते और बहुत normal way में हमने बनाई थी ये सोच के नहीं बनाया था कि हाँ इसको आगे जाना चाहिए या फिर कुछ भी क्योंकि मैं वैसी ही रहती थी ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो के लिए अलग से तयार हुई मैं वैसी ही रहती थी मैं हमेशा सस्वराल में वैसी ही रही हूँ तो पल्ले के नाम से कि कभी इसका पल्ला नहीं हटता है इस नाम से मुझे famous किया गया संसकार बोले गए, संस्कृती बोली गई, मर्यादा बोली गई भारती संस्कृती के नाम से मेरा नाम लिया जाता था तो बहुत खुशी हुई और भी कई सारी कहानिया हैं टिक टॉक से जुड़ी, लॉकडाउन से जुड़ी, छोटी-छोटी यादे हैं जो कुशी-कुशी याद करेंगे हम तो वो मैं शेर करूंगी ये मुझे लगा ना कि मुझे वेलेंटाइन दे के दिन उनके लिए करना चाहिए तो मैंने सारी वीडियो सारी तो नहीं जो मुझे लगा कि अभी मुझे करना चाहिए हो मैंने वीडियो रीक्रियेट करी उनके लिए डुएट किया है उस वीडियो पर, इंस्टाग्राम पर और आज का दिन आपके नाम, हैपी वेलेंटाइन दे हम अगर अपने लाइफ के बड़े बड़े दुखों को याद रखते हैं तो छोटी छोटी खुशिया भी हमें याद रखनी चाहिए हमेशे अपने अगर हम किसी को याद करना है तो खुशों की याद करना चाहिए खुशी के जो पल होते हैं उनको हमें याद रखना चाहिए तो बहुत स्युतन LGBT किस्षे हैं चोटी चोटी से जो अब मेरे लिए बहुत बड़े हैं उसस्ताम चोटे थे, अब मेरे लिए बहुत बड़े हैं मैं चाहती हूं कि व्लॉघ में रहे ताकि मैं जब चाहूं उन्हें देख सकती हूं, महसूस कर सकती हूं, इसली मने इसे शेर किया, और भी कई किस्सें हैं, अगर हम सर्च करते हैं, गूगल पर जाकर, तो लवबड के नाम से ID खुलती है, बहुत खुशी होती है, लवबड स्यार, अच्छा लगता है, सुमकि अच्छा लगता है, और ह है, हम है, क्योंकि वो आज भी है, मेरे लिए तो है, आशी जी का नेचर ना बहुत जिन्दा दिल टाइप के इंसान, है वो, है, भे नहीं है, क्योंकि टेंशन ना उन्होंने ली है, ना उन्होंने दी है, हमेशा जिन्दा दिली से जिये हैं, खुश होकर जिये हैं, तो को मुझे शेयर करना था तो मैंने किया और भी कुछ याद आएगा याद तो रहते ही अगर लगागे मुझे बताना चाहिए तो मैं जूरूर बताऊंगी इस ब्लॉग को ही एंड करते हैं और जो मेरी मेमोरीज हैं मैं आपको इसकी क्लिप दे दूँगी अब देख सकते हैं उन क्लिप्स को किसे पूछूं है ऐसा क्यूं बेजबासा ये जहां है खुशी के पर कहाँ ढूडू ढूडू बेरी शांसा वक्त दिया है पर पर हर लूँ हो मैं क्या से सहता हूँ पर पर हर लूँ हो मैं तुद से ये कहता रहता हूँ क्योंकि तेरी हो अब तेरी हो हूँ अंबर सरिया तेरी हो जैनी मेरा दिल के भी साजना मैं हरवानी नहीं तुम्हारा प्यार मांगा है गये कुल गये हो क्यूं रात बाकी है तुम्हें मंजूर है तभी तो यार मांगा है जिन्दगी ने जिन्दगी भर्गम दिये